वक्त रन जमादे का है। आपको बता दें कि दरअसल पंजाब और बेंगलोर के बीच जो मुकाबला होना था वो देरी से शुरू हुआ बारिश की वजह से। करीब दस बजकर पैंतालीस मिनट पर शुरुआत हुई। पहले बल्लेबाजी पंजाब ने की। जैसे ही नौ ओवर में सौ रन उनके हो गए हैं, तेजी से रन बनाने की कोशिश है, उसका जो नतीजा होगा वो हम आगे आपको दिखाएंगे। लेकिन चूंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी निकल चुके हैं चीन के दौरे के लिए, हम उस खबर का जिक्र पहले कर लेते हैं और उसके बाद क्रिकेट की बात आपको दिखाएंगे। चंद दिलचस्प बातचीत भी आपको दिखाएंगे कुछ खिलाड़ियों के साथ। नरेंद्र मोदी आज रवाना हुए हैं चीन के लिए। कल सुबह करीब करीब पांच बजे भारत के वक्त के हिसाब से वो चीन पहुंच जाएंगे। आज रवाना होते हुए उन्होंने जिस तरीके से सहजता से लोगों का अभिवादन किया, जिस तरह से कुर्ते पजामे में नजर आ रहे हैं इन तस्वीरों में, वो सारी तस्वीरें हम आपके सामने इस वक्त रख रहे हैं। लेकिन बहुत सारी उम्मीदों का बोझ लेकर जा रहे हैं, क्योंकि अभी तक जिन देशों का दौरा प्रधानमंत्री ने किया है वहां पर बहुत सारे और मुद्दे छाए रहते। आर्थिक निवेश किस तरह का आएगा, क्या लेकर लौटेंगे, कम से कम अर्थव्यवस्था के लिहाज से ये देखना होता था। ये एक ऐसा दौरा है जो एक पड़ोसी मुल्क में है, एक ऐसे मुल्क के साथ है जो हमारा, जिससे प्रतिस्पर्धा भी रहती है हिंदुस्तान की, और उसके साथ एक ऐसा विवाद भी रहता है सीमा से जुड़ा हुआ जो सालों से जिसका निपटारा होने की कोशिश है। हालांकि चीन की तरफ से संकेत स्पष्ट शब्दों में आ गए हैं कि रातों रात निपटारा हो नहीं सकता है। तो ऐसे में नरेंद्र मोदी अगर वहां पर गए हैं तो हम किन उम्मीदों के साथ उन्हें विदा करें इन तस्वीरों में, ये भी सोचना जरूरी होगा। हमारे साथ हमारी संवाददाता अंजना कश्यप सीधे चीन से जुड़ रही हैं। अंजना, अगर आपको आवाज आ रही है तो कल पहुंचते ही जो जो कार्यक्रम है, हमने जाना कि प्रोटोकॉल तोड़कर Xi Xinping जाने वाले हैं स्वागत करने उनका, इसके अलावा कल जो खास होने वाला है उसके बारे में पहले आपसे जान लें।
इस बार खास सबसे यही है श्वेता कि पहली बार चीनी राष्ट्रपति Xi Xinping Beijing से बाहर आकर किसी का स्वागत कर रहे हैं। प्रोटोकॉल को तोड़कर उनके लिए वो Beijing से यहाँ Xian पहुंच रहे हैं। Xian प्रोविंस है उनका, राजगृह है, गृह राज्य है उनका। और सबसे दिलचस्प यही होगा क्योंकि कूटनीति की बातें तो होनी है, औपचारिक बातें होनी है, आ, लेकिन वो बाद में, उसके पहले एक भावुक रिश्ता जोड़ने की कोशिश है मोदी की। वो यहाँ कर पर जो ऐतिहासिक धरोहर है Xian में, वहां पर जाएंगे। वो टेराकोटा वॉरियर से शुरुआत कर रहे हैं, वो वाइल्ड गूज पगोडा देखने के लिए जाएंगे। यानी कहीं ना कहीं सांस्कृतिक और कला और ऐतिहासिक धरोहर के जरिए पहले चीन से एक एक, एक भावुक रिश्ता जोड़ने की उनकी कोशिश होगी। आठवां नायाब माना जाता है जो टेराकोटा वॉरियर्स है, अद्भुत वहाँ की तस्वीरें हैं। सबसे पहले सबसे पहले पांच बजे वो पहुंच रहे हैं। उसके बाद लगभग दो तीन घंटे का वक्त है यहाँ पर। उसके बाद जो सबसे पहला उनके लिए डेस्टिनेशन है वो टेराकोटा वॉरियर्स है। तीन साढ़े तीन बजे के बाद ही उनकी Xi Xinping से मुलाकात होगी श्वेता। तो कल कला, संस्कृति, ऐतिहासिक धरोहर, उसके जरिए चीन पर छाप छोड़ने की कोशिश। और हिमालय के आर पार दो देश जो संस्कृति है उसको जोड़ने की कोशिश होगी।
अंजना, जो अखबारों में, जो चीनी अखबारों की सुर्खियां यहाँ पर हिंदुस्तान में देखने को मिल रही हैं, उसके जरिए अगर स्वागत एक तरफ दिखता है तो साथ ही ये भी दिखता है कि थोड़ा सा उन लोग डाउटफुल हैं कि नरेंद्र मोदी अगर आ रहे हैं तो किस तरीके से उसे लिया जाए, लेकिन एक परसेप्शन के तौर पर वहां पर आपको क्या नजर आ रहा है?
चीन में श्वेता, हालांकि मीडिया बहुत कम इस पूरे ट्रिप को अभी तक जितना हमने देखा है बहुत कम कवर कर रहा है। वहां पर हमेशा हम ये सवाल उठाते हैं कि शक की गिरहें आखिर कैसे खुलेंगी और कैसे दोनों देशों में जो इतिहास ने हमेशा हमने बताया है कि बहुत अच्छा अनुभव चीन के साथ हमारा नहीं रहा है। यहाँ पर जो अभी तक परसेप्शन है उसमें यही है कि तैयारी हो रही है और आधिकारिक रूप से जबरदस्त तैयारी हो रही है। मोदी के लिए एक अलग हटके इस बार सब कुछ करने की कोशिश है। लेकिन इसके आगे एम ई ए की तरफ से यहाँ पर जो जानकारी आई उसमें साफ कहा गया कि सरहद के से जुड़े हुए तमाम उलझनों पर कुछ फौरन हो पाएगा इसकी उम्मीद रखना गलत होगी। तो आ, ये बिल्कुल साफ है तस्वीर। सरहद एक तरफ, आप अगर उसको दरकिनार करके और धीरे धीरे कोशिशें करते हुए आप व्यापार पर अगर जोर दें, और यही शायद वो फिलॉसफी भी होगी जिसके साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आ रहे हैं कि कैसे दोनों देशों के बीच में जो हो सकता है उस पर हम ज्यादा ध्यान दें, जो हम नहीं कर पाए हैं और नहीं होता हुआ फौरन दिखाई देता है उससे आगे बढ़ने की कोशिश करें। यानी जाहिर तौर पर इधर इशारा सरहद पर।
बहुत शुक्रिया अंजना कश्यप, जानकारी हमें Xian से दे रही थी। ये वही जगह है जहां पर नरेंद्र मोदी पहली दफा जाएंगे जब चीन में पहुंचेंगे वो। दरअसल हमें याद रखना होगा कि चीन के राष्ट्रपति Xi Xinping जब भारत आए थे तो अहमदाबाद वो गए थे। नरेंद्र मोदी ने कहां कहां उन्हें घुमाया था, उस वक्त की सारी तस्वीरें हैं, साबरमती आश्रम, साबरमती रिवर फ्रंट, वो सारी चीजें हमारे सामने थी।